हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम डिस्कशन करने वाले हैं निफ्टी फिफ्टी का। बैंक निफ्टी के एनालिसिस की वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी गई है, आप जाके देख सकते हैं। वहां पे काफी बेहतरीन लॉजिक डिस्कशन किया गया। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज को भी कंपेयर किया गया बैंक निफ्टी के साथ, काफी बेहतरीन लॉजिक डिस्कस किए गए, आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम डिस्कशन करने वाले हैं निफ्टी फिफ्टी के बारे में। जैसे कि आपको बताया था कि मार्केट इस लेवल पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, बार बार हिट कर रहा है। तो अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है तो डेफिनेटली आपके लिए क्या बन जाएगा, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन बन जाएगा, क्योंकि रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट मिला तो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। अगर फिर से ब्रेकडाउन मिल गया तो फिर से रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, जो सिचुएशन हमें दिखाई भी दे रही है। लेकिन हमारी ट्रेड के पीछे क्या लॉजिक है, कहां पे अपॉर्चुनिटी मिल रही है, उन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मार्केट ने एक बड़ी गैप अप ओपनिंग दी, हालांकि इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देके चलता तो हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती थी, लेकिन मार्केट ने ऐसा किया नहीं, उससे नीचे ही रहा। तो यानी कि यहाँ पे बाइंग का सिनेरियो तो बन ही नहीं रहा था। लेकिन इस कैंडल ने हमें दो चीजें बता दी। पहली, ये जोन बता दिया जो कि हमारे लिए ट्रेडिंग डे हाई बन चुका है, जब तक इसका ब्रेकआउट नहीं मिलता तब तक हमें बाइंग के बारे में नहीं सोचना। और ये बता दिया, ये क्या है, ट्रेडिंग डे लो, जब तक मार्केट इससे नीचे नहीं चलता तब तक हमें सेलिंग के बारे में नहीं सोचना। ये सिचुएशन आपको दिखाई दी। दूसरा, अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिल भी गया तो नीचे एक और सपोर्ट जोन है जो कि आपको दिखाई दे रहा है। सिचुएशन समझ में आ रही है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया तो नीचे एक ही सपोर्ट, एक और सपोर्ट जोन है। तो यानी कि लॉन्ग बाइंग का सिनेरियो था ही नहीं। हालांकि देखो मार्केट नीचे आया है, लेकिन लॉन्ग सेलिंग का आपके लिए यहां पे सिनेरियो नहीं था, सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग के मौके थे। अगर ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ब्रेकडाउन देता है तो आप इस लेवल तक स्कैल्पिंग कर सकते थे, इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आप यहां तक की स्कैल्पिंग कर सकते थे। अपॉर्चुनिटी आपको मिली कहां पे है? अपॉर्चुनिटी मिली है आपको इस जोन पे, जो हमने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलके बना हुआ पैटर्न और एक पैरेलल पैटर्न। यहाँ पे ये वाला पैटर्न बना, ध्यान से देखेंगे हमें पहले से पता था कि ये जोन इंपॉर्टेंट है, मार्केट ने इसी जोन की यहाँ पे रेस्पेक्ट भी की है और मार्केट ने एक पैटर्न भी क्रिएट किया है, इसका ब्रेकआउट भी दिया है मार्केट ने, और अपॉर्चुनिटी सीधे सीधे आपको मिली है। आपको काफी अच्छा यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशो भी मिला है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे हमारा मोमेंटिंग अप्रोच था ट्रेडिंग डे हाई, और मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई तक ये मोमेंटम आपको दिया है।
फिर यहाँ पे एक और सवाल उठता है, मार्केट ने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे दिया, यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी एक्टिवेट होती है, क्योंकि एक और सेटअप है ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट अगर मार्केट दे रहा है तो इस सिचुएशन पे आपका एसएल हिट हुआ होगा यहाँ पे, क्योंकि मार्केट ने ब्रेकआउट तो दिया है, अपॉर्चुनिटी भी बनाई है, मोमेंटम भी दिखाया है, लेकिन मार्केट रिवर्स हो गया, तो यहाँ पे आपका एसएल हिट हुआ होगा। दोस्तों एसएल अगर आप देखेंगे, जो आपको रूल बताया गया है, इतना बड़ा एसएल नहीं लगता है। अगर आप देखेंगे एसएल पे एक डिस्कशन भी चल रहा था अमित जी के साथ, तो यहाँ पे मैं आपको सीधे सीधे अगर आप देखेंगे कैंडल बड़ी बड़ी कभी कभी फॉर्म होती है, तो एसएल में इतनी प्रॉब्लम नहीं आती है, वो बस एक थॉट होता है। आप मतलब ऑब्जर्व अगर करोगे, मार्क करोगे चीजों को, तो आपको इतना बड़ा एसएल नहीं दिखाई देगा। करके देखना आप एक बार। तो यहाँ पे लॉजिक आपको प्रॉपर अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अपॉर्चुनिटी आपके लिए कहाँ पे क्रिएट हुई, यहाँ पे एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई, काफी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशो मिला। यहाँ पे जो आपको मौके मिल रहे थे वो सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग करने के मौके मिल रहे थे। अब हमें कल के लिए किस तरीके से तैयार रहना है उन चीजों का हम यहाँ पे डिस्कशन करते हैं। यहाँ पे अगर आप पूरे सिनेरियो को समझेंगे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीजें क्या हो चुकी है। एक तो ये वाला जोन हो चुका है, Previous Day High वाला जोन हो चुका है। दूसरा अगर आप देखेंगे ये वाला जोन भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये वाला जोन, क्योंकि मार्केट ने पहले भी इसकी रेस्पेक्ट की है और अभी भी मार्केट इसकी रेस्पेक्ट कर रहा है। तो यानी कि जब तक इससे ऊपर नहीं जाता तब तक हमें बाइंग के बारे में नहीं सोचना है, और जब तक इससे नीचे नहीं आता हमें सेलिंग के बारे में नहीं सोचना है। जब तक इस बीच रहेगा हम जस्ट मार्केट को ऑब्जर्व करेंगे, पहली चीज। मगर स्कैल्पिंग कर सकते हैं। अगर मार्केट इससे ऊपर चलता है 19,400 से ऊपर चलता है तो आप यहां तक Previous Day High तक स्कैल्पिंग कर सकते हैं। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके चलता है तो आप यहां तक स्कैल्पिंग कर सकते हैं। ये सिनेरियो आपको समझ में आया। अब यहां पे एक और डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो ये तो चीज मैंने आपको बता दी, अगर इससे ऊपर चला आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं Previous Day High तक। अगर Previous Day High का आपको यहाँ पे ब्रेकआउट मिलता है तो मार्केट आपको ऑल टाइम हाई की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। ये सेटअप भी आपके लिए यहाँ पे बनता हुआ दिखाई देगा। वहीं पे अगर बात करें, अगर आपको फ्लैट ओपन होकर मार्केट दिखाता है नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, उस सिचुएशन पे हम इस जोन के ब्रेकडाउन का इंतजार करेंगे। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो मार्केट अपने प्रीवियस डे लो को अप्रोच करने की कोशिश करेगा। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला तो फिर मार्केट उससे पहले दिन का जो डे लो है इसे अप्रोच करने की कोशिश करेगा। ये आपके लिए सपोर्ट जोन यहाँ पे रहने वाले हैं। वहीं पे अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है तो आपका पूरा फोकस Previous Day High पे रहेगा।
कि मार्केट इससे कितनी दूर या कितने पास गैप अप ओपनिंग दे रहा है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देके इसका ब्रेकआउट देता है और उस ब्रेकआउट से मार्केट ऊपर चलता है, तब भी आपको Previous Day High का ब्रेकआउट ही आपके लिए एक्टिवेट रहेगा। ये आपको मान के चलना है, इसे सेटअप के अकॉर्डिंग आपको काम करना है। लेकिन अगर यहाँ पे आपको बियरिश कैंडल देखने को मिलती है, जैसे कि आज सिनेरियो बना, तो आपको फोकस करना है ये कैंडल कितनी बड़ी है। अगर छोटी कैंडल दिखाई देती है और मार्केट उस बेरिश कैंडल से नीचे आता है तो प्रीवियस डे क्लोजिंग तक आप एक मोमेंटम को पकड़ सकते हैं, फिर इसके ब्रेकडाउन का इंतजार करना, फिर प्रीवियस डे लो तक के मोमेंटम को पकड़ना। अगर कैंडल ज्यादा बड़ी बन जाती है तो सेलिंग की साइड कोई भी ट्रेड मत लेना। आपको यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग पे मार्केट किस तरीके से मोमेंटम करता है उस सिचुएशन को ऑब्जर्व करना पड़ेगा। चीजें क्लियर होगी। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है तब हम इसी लेवल पे फोकस रखेंगे, इस वाले पे, कि इससे कितनी दूर या कितनी नजदीक आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है। अगर इसी जोन पे गैप डाउन ओपनिंग होती है, मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है और उससे नीचे चलता है, तो आपके लिए नीचे की तरफ सपोर्ट जोन आपको पता है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे बुलिश कैंडल बनाता है तो आपको इंतजार करना है कि मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर जाए, तभी आपको बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। चीजें क्लियर होगी। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट ओपन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Fyers के लिंक मिल जाएंगे, Angel ब्रोकिंग के लिंक मिल जाएंगे, Upstox के, Zerodha के लिंक है, वहां पे जाके आप अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.